देखिए क्वेश्चन ये है कि determine lattice filter coefficients corresponding to F I R filter. F I R filter दिया हुआ है, आपको LTICE FILTER का कोफिशिएंट निकालना है, ठीक है। तो अभी हम जो देखेंगे, ये वाला मेथड तो हमने डिस्कस कर लिया है, ये फा-, फार्मूले की हेल्प से। आ-, अभी हम जो देखेंगे मेथड टू देखने जा रहे हैं, ठीक है। अभी देखिए LTICE FILTER हमें निकालना है, ये एफ आई आर FILTER दिया हुआ है, तो सारे कोफिशिएंट लिख लीजिए। देखिए तो इसको हम लिख सकते हैं ए जेड, ए जेड एज्यूम कर लीजिए वन, ये पूरी एक्सप्रेशन को ए जेड मान लीजिए। बाकी जो बी जेड रहेगा वो क्या होगा, इसके कोफिशिएंट जो बी जेड के रहेंगे one by three, five by eight, thirteen by twenty four और वन, ऐसे लिखते चले जाइए रिवर्स से, one by three, five by eight, thirteen by twenty four और वन। बस आपको, अ, जो पावर लगानी है जेड में, पहले यहाँ Z to power zero, Z to power minus one, Z to power minus three, Z to power minus, sorry minus two, minus three, zero one two three, इस तरह से इधर से घूमते चले जाइए। बस पावर का ध्यान रखिए, पहला वाले पावर जीरो रहेगा, दूसरे minus one, minus two, minus three. तो इस तरह से रिवर्स करके लिखना है इसी को, ए जेड को। तो हमें ए जेड और बी जेड मिल गया। तो ये तो आपका समझिए थर्ड स्टेज की वैल्यू है। तो इसके पहले वाला ए एम माइनस वन क्या होगा, A M Z minus K M into B M Z upon one minus K M square. जहाँ के एम स्क्वायर है, ए जेड को देखिए, ये जो लास्ट वाला कोफिशिएंट है वो आपका के एम होता है, ठीक है, इस एक्सप्रेशन के लिए। तो बस इसमें पुट कर दीजिए। आपने इस, इस फार्मूले को कहते हैं LEVINSON DURBIN RECURSIVE EQUATION, ठीक है, LEVINSON DURBIN RECURSIVE EQUATION। तो अब देखिए पुट करिए, ए टू जेड हमें निकालना है, तो ये हो जाएगा A three Z minus K three into B three Z upon one minus K three square. ये आपका थर्ड स्टेज थ्री यूनिट डिले है ना, तो ये आपका ए जेड है, ये आपका बी जेड है। इसमें रख दीजिए के थ्री क्या हो जाएगा, ए जेड के एक्सप्रेशन में जो लास्ट वाला कोफिशिएंट है वो के थ्री हो जाएगा। बस अब आपको इसको सिंप्लीफाई करना और कुछ नहीं। तो आपको ए टू जेड मिल गया। बी टू जेड क्या होगा, इधर से चलते चलिए, one by two, three by eight, one, one by two, three by eight और वन, और पावर लिखते चले जाइए zero minus one minus two. तो अब यहाँ से के टू क्या मिला, वन बाई टू।
अगर एफ आई आर के हिसाब से देखो तो क्या होता है ये, ये होता है अल्फा, अल्फा टू टू, तो ये हो गया आपका के टू। फिर ऐसे अब हमें ए वन जेड निकालना है तो A one, A one Z निकलेगा इस वाले एक्सप्रेशन से, यहाँ अगर वन रहेगा तो यहाँ टू रहेगा, तो A two Z minus K two into B two Z upon one minus K two square. A two Z की इक्वेशन आपको पहले मिल चुकी है, ए टू जेड ये है, बी टू जेड ये है, बस इसको रखना है। और के टू क्या है, वन बाई टू और one minus K two square. इस तरह से जब सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ गया A one Z. A one Z का ये, ये क्या होगा लास्ट वाला, K one alpha one one, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ हमारा क्वेश्चन ख़त्म होता है, ये वाला जिसको हमने दूसरे मेथड से किया। इस मेथड को कहा जाता है LEVINSON DURBIN RECURSIVE EQUATION, ठीक है। इन फार्मूले का यूज करके, इस फार्मूले का यूज करके हमने दिए हुए एफ I R filter से हमने डिजाइन किया, LTICE FILTER के कोफिशिएंट कैलकुलेट किए हैं। तो ये मेथड भी काफ़ी इजी है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा फार्मूला याद रखने की ज़रूरत नहीं है। मतलब अगर एफ I R filter कई आगे के स्टेज तक जा रहा है, जैसे Z to power minus three की पावर तक है और ज़्यादा बड़े पावर हो जाएंगे तो ये इजली इससे आप निकाल सकते हो इस फार्मूले से। इसके पहले वाले स्टेज निकाल लो तो वहाँ से आप के टू निकाल लोगे, उसके पहले वाले और जैसे जैसे बैक पे जाओगे तो ऐसे आपको उससे कम वाला के टू के मिलता जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन यहाँ ख़त्म होता है।